हर्याणा वालमिकी महापंचाय द्वारा वालमिकी प्रतिनिधित सम्मेलन का आयोजन करनाल के डॉक्टर मंगल सेन ऑडिटोरियम में किया गया इस दोरान भाश्पा परदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनकर ने मुख्य अतिति के तोर पर शिर्कत की आपको बता दे कि सबसे पहले सभी अतितियों ने भगवान वालमिकी के चितर पर पुश्प अर्पित किये और दीप प्रजवलित करके उनका आशिरवात प्राप्त किया इस दोरान भाश्पा परदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनकर ने उपस्थिति को संबोधित करते हुए कहा कि भगवान महर्श्वी वालमिकी ने समाज को संस्कृति वजीवन जीने के मुल्यों को सिखाने के लिए महा काव्य रामायन की रचना की रामायन हमें धर्म प्रेम वत्याक की भावना सिखाती है भगवान वालमिकी अनुयाईयों को चाहिए कि वे अपनी इस विरासत को सहेज कर रखे ऐसी विरासत समाज के किसी भी वर्ग के पास नहीं है यहाँ पर देश अध्यक्ष ने कहा कि वालमिकी समाज कैसा समाज है ज जो कि जीवन के मुल्यों को सिखाती है वहीं इस ग्रंत में तरिकाल दर्शी भगवान वालमिकी ने भगवान रामचंदर के परिवार को अपने आश्रम में ना किवल सहारा दिया बलकि उनके बच्चों को ऐसी शिक्षा देकर सक्षम बनाया आज भी वालमिकी समाज के लो जिसमें राज प्राप्त करने की नहीं बलकि राज तयागने की होड है भगवान रामचंदर्व भरत की लीला इसका उधारन है उन्होंने कहा कि हर्याना सरकार द्वारा अनुसूचित जाते वालमिकी समाज को मुख्य धारा में जोडने के लिए अनेक फैसले लिए गए है जिससे समाज आगे बढ़ रहा है पहले की सरकारे केवल वालमिकी समाज को वोट के लिए इस्तमाल करती थी परंतु मुख्य मंतरी मनोहरलाल ने भगवान वालमिकी के नाम से संस्कृत विश्व विध्याले शिक्षा में आरक्षन महापुरूशों की जियनती सरकारी करते हुए पूर्व मंतरी एवं मुख्य मंतरी के राजनितिक सचीव क्रिशन बेदी ने मुख्य तीति का अभार प्रकट किया और कहा कि कॉंगर्स पार्टी ने वर्षों से वालमिकी समाज को अपनी रीड की हड़ी बनाकर रखा इस समाज को वोट के लिए इस्तमाल किया प्रंतु वालमिकी समाज की भलाई के लिए कभी कोई कार्य नहीं किया इस कारे करम में मंच का संचालन हर्याना वालमिकी महापंचायत के मुख्य सरहाकार रगुमल भट ने किया कारे करम के सयोजक जो गिंदर वालमिकी ने मांग पत्र पढ़ा और सभी अधितियों का अभ नमस्कार आप देख रहे थे अर्याना बालमिकी महापंचायत जिसमें अर्याना प्रदेश बीजेपी के अधक्स होम प्रकास दंखड यहां पहुंचे थे कर्य करम के बाद अभी पत्तरकारों से रूब रू होंगे यहीं देली हो यहां हम आपको बता दे कि बालमिकी समाज के और से एक बड़ा स्मेलन आयजित किया गया था हमारी से ब्यालमिकी के जिनम दिविश के प्रक्ष में ओम प्रकास दंखड यहां आये हैं अभी पत्तरकारों से बात चीत करें हैं आज मैं यहां बालमिकी जहनती में सामिल हुआ हूँ भगवान बालमिकी जिनने रामायन जैसे महान करंथ की रचना की और हमारी सनातन परंपरा का सबसे बड़ा अधार है और मुल्यों की सिक्ष्या दुनिया में किसी किताब में है तो रामायन में है वार ओफ वेल्यूज बाही कैसा हो पत्नी कैसी हो धरम कैसा निभाए राजा इन सब बातों की जो सिक्ष्या दी गई है आज भी समाज हजारों साल बाद कहता है बाही हो तो भरत जैसा हो सायोगी हो तो हनुवान जैसा हो, पत्नी हो सीता जैसी हो यह इतने बड़े आदर्स हमारे समाज के सामने रखे हम उनी आदर्सों पर बढ़ते होई समाज आगे बढ़ रहा है उस परमपरा कर जो महसी और भग्वान बालमी की जिनन रखी थी आज मैं यहां उनकी जैनती के समारों में समलित होकर अपने आपको अभीबूत पहसुस कर रहा हूँ और समाज ने बहुत सारी बातें जो है बहुत बातों के लिए धन्यवाद किया है कि महरसी बाल्मिकी के नाम पर विश्विद्याले है पढ़ने का जो रास्ता दिया है समाज को और महाफुरसों के जैनतिया जो सरकारी समारों के रूप में मनाई जाती रही है करोना काल को अगर हम इस बात को निकालते हैं तो उस सब के लिए भी समाज बहुत आभारी और अनुखरीत है ब्रोधा चुनाओ का बहुत अच्छा माहूल है नॉमिनेशन्स हो गए हैं और बहुत मैं कहूंगा कि सभी पार्टी आपने अपने अभियान में लगी हैं यह सीट पहले कॉंग्रेस के पास थी लेकिन बीजेपी कोई काउसर मिला है रिसाउसर को मुपलवदी में बतलेंगों किसान लगा ताज परदर्शन कर रहे हैं और 25 क्तुबर को उन्होंने बंद का अवान किया है देखिए जो तीनों विधेक हैं वो किसानों की आर्थिक आजादी के हैं कोई कमी उसमें कोई किसान संगठन निकाल नहीं पारा किसान संगठनों से जोड़े हुए कुछ लोग एक ही बात कहते हैं कि बाहर भी MSP पर खरीदा जाए यह बात उनमें जोड़ दो यह बात व्यावारिक नहीं है मैं आप मेडिया के साथियों के माध्यम से यह बात पूचाना चाहता हूँ अभी हम बाजरा खरीद रहे हैं एकिस सो पचास के भाव में लेकिन जब बाजरा हम खरीद बंद कर देंगे तो बाजरे का यह भाव नहीं रहेगा सरकार बाजरे को वापिस भी बेचती है तो सरकार का अपना कोई काम नहीं तो सरकार जब वापिस बेचेगी तो और सस्ता हो जाएगा तो अगर मंडी में बाजरा सस्ता होगा और किसी किसान के घर में अगर महंगा रह गया एकिस सो पचास के भाव का तो अगर बारा सो पंदरा सो के भाव में मंडी में मिलेगा ओफ सीजन में तो कोई भी ट्रेडर कोई भी व्यापारी किसान से नहीं लेगा मंडी से लेगा वो कहेगा कि अगर मैं आप से लूँगा तो आप पे सर्पलगी हुई है कि 250 से कम नहीं ले सकता और उससे कम लिया तो मेरे पर जुर्माना हो जाएगा या सजा हो जाएगी इसलिए उसको बादे नहीं किया जा सकता इसी तरह से सरसो जब हम खरीदेंगे उस समय महंगी होगी जम वापिस बेचेंगे तो सस्ती आ जाएगी इसलिए वह बात व्याभारिक नहीं है लेकिन यह खरीद ऐसे ही जैसे मंड़ी में सरकारी खरीद हो रही है दहान की बाजरे की मूंग की यह ऐसी जारी रहेगी मस्पी बढ़ बढ़ के आएगा पिछली बार चो सट लाक में सब्सक्राइब करें हैंने वाल